दंतोली में आलन टॉकिस के पास महिला उद्योगिक प्रशिक्षन संस्थान की चात्रा ने शादी तै करने के लिए घर में महमानों के आने से जहर खाकर आत्महत्या कर ली मृतक छात्रा की पहचान मानेवारा निवासी 23 वर्शियर या उर्फर रानू अमरदीप धनविजय के रूप में हुई है पुलिस के मताबिक मृतक छात्रा एक उद्धोगिक प्रशिक्षन संस्थान में पढ़ती थी वो 6 मार्च सोंबार को सुबा 11 बजे उद्धोगिक संस्थान पहुंची थी उसके माता पिता ने उसकी शादी ते करने के बारे में सोचा था लेकिन युफ्ती शादी नहीं करना चाती थी वो अपनी पढ़ाई पूरी कर नौक दी करना चाती थी हाला कि उसके माता पिता उसकी शादी के लिए कोशिश कर रहे थे वहीं 6 मार्च को भी घर में युफ्ती को देखने महमान आये हुए थे युफ्ती की मा ने उसे घर पर बुलाया हाला कि उसने घर आने से इंकार कर दिया और अपनी मा से पूछा कि आज होली होने के बावजूद उसे क्यों फोन कर घर बुलाया जा रहा है शंकाजता ही जा रही है कि यूफती शादी से इसलिए इंकार कर रही थी क्योंकि वह किसी अन्यलरके को पसंद किया करती थी 6 मार्च को रिया ने क्लासरूम में किट नाशक का सेवन कर लिया जिससे वह बेहोश हो गई अन्यशात्रा ने उसे लतम अंगिशकर अस्पताल में भरती कराया वहां 11 मार्च की सुबा करीब साड़े 11 बज़े इलाज के दोरान यूफती की मौत हो गई पुलिस ने इस मामले में आक्समिक मौत का मामला दर्च कर लिया है शब को पोस्ट मौटम के लिए अस्पताल भेज दिया गया है आगे ही करवाई जारी है गेलेली होती नव वस्ता आणे साधारंता साड़े दा हवास्ता तीचा आई चे आणे मुली चा फोन मर्दी संभाशन जाला मृतक ही चा आई ने मृतक मुल्गी हीला की पाहोणे बगयला एना रहे घरी लोग करे असा निरोग दिला आणे त्यान अंतर नुतक मुली ने आईला आज होडी सा दिवसा है आजस पाहोणे अनार का आसो सोता संभाशन जाला आणे सदर मृतक मुल्गी हीतीचे आईला गरी एतो असा सांगितला परंतु साधारंता त्याज दिशी बारा वास्ताचे दर्म्यान इन बिजिन न्यूस के लिए अकलिश भादवाज के साथ अकसा अंसारी की रिपोर्ट